जी हाँ, ये जिकड़ी भजनों का प्रोग्राम आप देख रहे हैं गांव ओडम सोख मथुरा से, जिसके गायक कलाकार हैं धर्मेंद्र सिंह चाहर चिरमोली अकोला से, ढोलक पर संगति कर रहे हैं रामवीर सिंह नसवाड़ा डीग राजस्थान से, और झींका की मधुर झनकार दिखा रहे हैं वो हैं बदन सिंह अघोरा से, और हमारी इस आवाज को देश विदेशों तक पहुंचा रहे हैं वो हैं हमारे परम पूज्य Pandit Rohitash D J sound service Januthar Rajasthan से। लीजिए। हाँ तो परमादरणीय पंच कमेटी, मेला प्रांगण में पधारे हुए सभी श्रोतागण, मैं तो बार बार आप सभी से यही प्रार्थना, यही गुजारिश करूंगा, जिस प्रकार आप जिकड़ी का आनंद ले रहे हैं उसी प्रकार आनंद लेते रहेंगे। और कवि लिख रहे हैं भैया रामवीर, क्या लिख रहे हैं? ये नैन श्रवण मुख नासिका, ये नैन श्रवण मुख नासिका, और ये सबके एक ही ठौर, आज कहबो सुनबो समझबो ये चतुरन को कछु और। तो सज्जनों, जितना समय मिला है, जैसा मुझे आदेश मिला है, उसका पालन करते हुए अपने ध्यान को लगाएंगे प्रसंग की ओर। भैया रामवीर, मेरा वही प्रसंग है जिस समय जब पहरेदार राजा इंद्र के पास पहुंच गए और जाकर के कहा, महाराज के जीवन की जय जयकार हो, महाराज की दुहाई हो दुहाई। महाराज इंद्र ने कहा, कहिए क्या बात है। उस समय पहरेदारों ने कहा, महाराज लाखों बाज, ये लाखों बाज करोड़न हाथी, अरे वो हस्तिनापुर को बासी है, ग्यारह अक्षौणी दल राजा को सो बद के फौज निकासी है, सो सत्यानाश बाग को कर दियो, ढूंढे ते मिले न केला, और बाद न रखवारे दे रे हेला। सज्जनों, द्वारपालों ने जाकर के कहा, महाराज ना जाने कितने घोड़े हैं, ना जाने कितने हाथी हैं, सेना का कोई पार नहीं है, अपार सेना है, हमारे पूरे बगीचे को उजाड़ दिया है। इतने वचनों को जब राजा इंद्र ने सुना, क्रोध में छा गए, सेना के लिए आदेश दे दिया और सेना को लेकर के उसी खांडव वन में आ गए महाराज इंद्र, और कौरवों की सेना को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन भैया रामवीर, हुआ क्या बेटा?
अब ये हल्ला और देखे बोली अब दियो दल दान न को छायो है। और ये पर गई खबरी, ये पर गई खबरी सूर्य को बेटा वो करण सामने आयो है। क्या बात है? अरे सुरपति कहे अरे अभिमानी, अरे सुरपति कहे अरे अभिमानी, सुरपति कहे अरे अभिमानी, काल खींच तो लायो है। घन श्याम कहे पटलोनी के तन तन का खोपना खायो है। आदरणीय विद्वानों, इसी के साथ साथ कवि लिख रहे हैं। और भैया रामवीर कैसे बेटा? ये कर्म किया उस नरसी ने, ये कर्म किया उस नरसिंह ने जिसे जान गया जग सारा। कर्म किया उस नरसिंह ने। और इसी बीच एक इक्यावन रुपए का पुरस्कार हमारे चाचा जी, और ये एक से एक रुपए का पुरस्कार विजय सिंह ओडम निवासी, और इसी बीच एक से एक रुपए का पुरस्कार रघुवीर सिंह हवलदार जी, उनकी तरफ से ये आशीर्वाद प्राप्त हुआ है। कैसे भैया? ये कर्म किया उस नरसिंह ने जिसे जान गया जग सारा। कर्म किया है, कर्म किया उस मोर ध्वज ने चला शीश पे आरा। क्यों? कर्म किया उस बालक ध्रुव ने, ये कर्म किया उस बालक ध्रुव ने, कर्म किया उस बालक ध्रुव ने, बना दिया ध्रुव तारा। ऐसा कर्म ये, ऐसा कर्म ये, ऐसा कर्म तू कर ले बंदे, मिल जा जन्म दोबारा। अरे मिल जा जन्म दोबारा भैया।
सज्जनों, महाराज इंद्र की सेना ने कौरवों की सेना को चारों तरफ से घेर लिया। जब सामने से कर्ण को देखा और महाराज इंद्र ने कहा, कर्ण इसमें तेरा कोई दोष नहीं, इसमें तेरा कोई कसूर नहीं, लेकिन क्यों नहीं भैया, कैसे कहा? ये हरस हबस की। महाराज इंद्र ने कहा, ए कर्ण, ये हरस हबस की देख मंडी है, ये हरस हबस की और देख मंडी है, और देख मंडी है, और ये अनमोल रतन बिक जाते हैं, ये हरस हबस की। आदरणीय विद्वानों, आज महाराज इंद्र ने कहा, ए करण सुन, कैसे कहा बेटा, कहा बेटा, ये हरस हबस की मंडी है, अनमोल रतन बिक जाते हैं। वो क्यों? ये अनमोल रतन बिक जाते हैं, कागज के चमकते, हाय कागज के चमकते नोटों से, कागज के चमकते नोटों से ये लाखों के चमन बिक जाते हैं, ये हरस हबस की। और बेटा, मुल्लाओं के सजदे बिकते हैं, मुल्लाओं के सजदे बिकते हैं, और Pandit के भजन बिक जाते हैं।
वो क्यों? ये Pandit के भजन बिक जाते हैं, बिक जाती हैं रातें। ए करण, ये बिक जाती हैं रातें, दुल्हन की बिक जाती हैं रातें, दुल्हन की मुर्दों के कफन बिक जाते हैं। ये क्या बात है बेटा, बिक जाते हैं। सज्जनों, अब सुनिए गाना, और गाना भी क्या है भैया, जमाने को देखते हुए एक नया गीत पेश कर रहा हूं आपके बीच में, नई बात। कैसे भैया राम जी? ये क्या मिली ऐसे लोगों से, ऐसे लोगों से, ये क्या मिली ऐसे लोगों से जिनकी फितरत छुपी रहे, नकली चेहरा नकली चेहरा सामने आए, असली सूरत छिपी रहे। आदरणीय विद्वानों, ध्यान लगाएंगे गीत में, बात तो समय की है। हमारे इस भारतवर्ष में दशहरे का त्योहार मनाया जाता है और वो एक ऐसा त्योहार है, ऐसा दशहरा जो मनाया जाता है कि गांव-गांव रावण के पुतले बना करके जलाए जाते हैं। तो वो रावण कह रहा है, हाँ जी प्रधान जी, वो रावण कह रहा है कि आप जितनी बार पुतले बना करके जलाएंगे उतने ही इस कलयुग में ज्यादा रावण पैदा होंगे। लेकिन वो रावण कह क्या रहा है, अब वो सुनिए। कैसे बेटा, कैसे बेटा? कलयुग है अब गली गली में, गली में, ये कलयुग है अब गली गली में, कलयुग है अब गली गली में, और ये कलयुग है अब गली गली में, डरते रावण घूम रहे, क्या पुतलों को जला रहे, यहाँ जिंदे रावण घूम रहे। अब पहला बंद सुनिए। पहले बंद में रावण ने क्या कहा बेटा रामवीर?
मुक्ति है तो मैंने सिया चुराई चुराई, तो ये दिल के अरमा टूट रहे। लेकिन आज के रावण, आज के रावण सरेआम मां बहन की इज्जत लूट रहे। क्या बात है बेटा। अब दूसरा बंदो, रावण ने कहा कि मैं मानता हूं मैंने सीता जी का हरण कर लिया, आपकी नजरों में गलत कर दिया, लेकिन मेरी नजरों में आज के रावण सरेआम मां बहन की इज्जत लूट रहे। अपने इन कर्मों पे ना, अपने इन कर्मों पे ना शर्मिंदे रावण घूम रहे। क्या पुतलों को, क्या पुतलों को जला रहे यहाँ जिंदे रावण घूम रहे। अब दूसरा बंद सुनिए। तरन हेत निज कुल मरवाया। रावण ने कहा तरन हेत निज कुल मरवाया, ना करी यतन से गद्दारी। लेकिन कुछ नेता नीच, कुछ नेता नीच रावण से भी ज्यादा करें वतन से गद्दारी। क्या बात है बेटा। और तीसरे बंद में रावण ने क्या कहा? घर से निकाला विभीषण भाई भाई। रावण ने कहा कि मैं मानता हूं अपने भाई विभीषण को मैंने घर से निकाल दिया, तो आपकी नजरों में मैंने गलत कर दिया, लेकिन मेरी नजरों में क्या हो रहा है? कैसे बेटा? घर से निकाला विभीषण भाई, मैंने कर खोटा व्यवहार दिया, लेकिन आज के रावण, आज के रावण भाई ने भाई को मौत के घाट उतार दिया। आज के रावण भाई ने भाई को मौत के घाट उतार दिया। क्यों? मन में वासना पाप की बांधे, वाह बेटा। मन में वासना पाप की बांधे बुलंदे रावण घूम रहे, क्या पुतलों को क्या पुतलों को जला रहे यहाँ जिंदे रावण घूम रहे।
सुनीता छोकर आ जा, सुनीता छोकर।
अब अंतिम बंद सुनिए। रावण ने कहा, मंदोदरी की मैंने बात न मानी, मानी मंदोदरी की मैंने बात न मानी, कर काम न कोई भला दिया। रावण ने कहा कि बार बार मेरी पत्नी मंदोदरी ने मुझसे कहा कि प्राणनाथ आप सीता जी को वापस कर दो, ये अच्छा नहीं होगा, तो मैंने उसकी बात को नहीं माना। लेकिन हुआ क्या बेटा रामवीर, ये मंदोदरी की मैंने बात न मानी, कर काम न कोई भला दिया, लेकिन आज लाला आज लाला दहेज के रावण ने नारी को जिंदा जला दिया। आज लाला दहेज के रावण ने नारी को जिंदा जला दिया। राम वीर के आग लगा के विंदे रावण घूम रहे, क्या पुतलों को क्या पुतलों को जला रहे यहाँ जिंदे रावण घूम रहे। राम।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।